जी हाँ अगर आप सरकारी नौकरी ढून रहे तो मैं आपके लिए एक नहीं दो नहीं बलकि पूरी दस नहीं वेकिंसी के बारे मैं आपको बताने जा रही हूँ इसलिए इस इंफरमेशन को गौर से देखिए और उस पर अमल कीजिए हो सकता है आपको इन में से कोई नौकरी जी हाँ सबसे पहली वेकिंस है दिल्ली पुलिस में यहाँ पदो के संख्या 2000 है पत का नाम है ड्राइवर आवेदन के लिए अंतिमतारी के 30 सितंबर 2019 आउशक योग्यता है उमीदवार को किसी भी मानेता प्राप्त विद्याले से बारवे पास और हैवी वहिकल ड्राइव जी हाँ अगर आप दिल्ली पुलिस में भी नहीं जाना चाहते हैं तो घबराने की कोई बात नहीं है क्योंकि हम आपके लिए कोर सरकारी नौकरी के इंफर्मिशन लाए हैं आप इसे ध्यान से देखिए और इस पर अमल कीजिए यह वेकिंसी है महारास्ट्र लोक सेवा आय बत्ते रहेंगे आवेदन के लिए योगियों मीदवार www.maha.gov.gov.n पर जाकर आवेदन कर सकते हैं जी हाँ अगर आपको यह नौकर भी पसंद नहीं आईए तो घबराने की कोई बात नहीं है क्योंकि कोचिन शिप यार्ड लिमिटेड कोची ने भी वेकंसी निकाली है आवेदन करने के लिए योगियों मीदवार www.cochinshipyard.com पर जाकर आवेदन कर सकते हैं जी हाँ अगर आपको यह नौकर भी पसंद नहीं है तो आप इंडियन नेवी जोइन कीजिए यहाँ पदो की संक्या 300 है पत का नाम है MTS आवेदन के लिए अंतिमतारी के 25 सतंबर 2019 आवेदक की आई 18-28 होनी चाहिए और आउशक योगिता है उमीदवार को बारवी पास होना चाहिए पेस्केल 3650 रुपे रहेगा आवेदन के लिए आप www.joinindiannavy.gov.n पर जाकर आवेदन कर सकते हैं जी हाँ अगर आपको लगता है कि यह नौकरी भी आपके लाइक नहीं है तो आप नर्दन रेल्वी जोइन कीजिए यहाँ पदो के संक्या 100 है पत का नाम है ग्रुप डी आवेदन के लिए इंतिमतारी के 29 सतंबर 2019 आवशक योगिता है उमीदवार को दसवी पास होना चाहिए आवेदक के आई 18-28 होनी चाहिए पेस के 26,100 रुपे रहेगा आवेदन के लिए आप www.nr.indianrailways.gov.n पर जाकर वज़िट कर सकते हैं जे हाँ अगर आप नदर्न रेल्वे में भी नहीं जाना चाहते हैं तो आप अपना आवेदन इगनू में दीजिए यहाँ पदों के संक्या 30 है पत का नाम है टीचर आवेदन के लिए इंतिम तारी के 14 सितंबर 2019 आउशक योगिता है कैंडिडेट को किसी भी मानिता प्राप्त विष्चे विद्याले या संस्थान से बीड पास होना चाहिए आवेदक्या यू 23 से 35 होनी चाहिए पेस्केल 37,500 रुपे रहेगा आवेदन के लिए आप www.ignu.ac.in पर जाकर विजिट कर सकते हैं जहां अगर आपको यह नौकरी भी पसंद नहीं आई तो आप गुजरात हाइकूट में आवेदन कीजिए यहां पदो की संख्या 12 है पत का नाम है एड़ोकेट आवेदन के लिए अंतिमतारी के 22 सितंबर 2019 आवशेक योगिता है उमीदवार को एललबी पास या समकक्षे योगिता होनी चाहिए आवेदक्या यू 23 से 40 होनी चाहिए पेस्केल 50,000 से 62,400 रुपे रहेगा आवेदन के लिए आप www.gujrat.nick.in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं इसके अलावा आप Life Insurance Corporation में भी अप्लाइ कर सकते हैं यहां पदो की संख्या 58 है पत का नाम है LIC Agent आवेदन के लिए अंतिमतारी के 28 सितंबर 2019 आवशक योगिता है उमीद्वार को Commerce Graduate होना चाहिए आवेदक्या यू 21 से 35 होनी चाहिए पेस्केल 20,000 से 35,000 रुपे रहेगा आवेदन के लिए आप www.licindia.in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं जी हाँ अगर आपको यह नौकरी भी पसे नहीं आईए तो घबराने की कोई बात नहीं है क्योंकि आगे मैं आपको बताने वाली हूँ कि राजस्थान Home Guard Department ने भी वेकिन से निकाली है यहाँ पदोगी संक्या 40 है पद का नाम है Assistant Engineer आवेदन के लिए अंतिमतारी के 30 सितंबर 2019 आवशक योगिता है मानिता प्राप्त विद्याले से उमीद्वार को बीटिक क्या होना चाहिए आवेदक की आयू 23 से 35 होनी चाहिए पेस्केल 55 रुपे रहेगा योग्यों मीद्वार उनलाइन लिंक www.hppsc.hp.gov.n पर जाकर आवेदन कर सकते हैं जी हाँ और आज की आखरी बंपर वेकिंस के है रविंद्र भारती विश्व विद्याले कोलकाता में यहाँ पदोगी संक्या 100 है पद का नाम है प्रोफेसर आवेदन के लिए अंतिम तारीक 28 सितंबर 2019 आउशक योगिता है उमीद्वारों को PhD पास होना चाहिए आवेदक की आईउ 26 से 40 होनी चाहिए पेस के लिए 50,000 रुपे रहेगा आवेदन के लिए योग्यों मीद्वार www.rbu.ac.n पर जाकर आवेदन कर सकते हैं जी हाँ परोब तो सभी वेकंसी का ओनलाइन फॉर्म भरते वक्त आप इस बात का ज़रू ध्यान रखिए कि आपके डॉक्यूमेंट में जो विवरेण लिखा है आप वही भरिए अन्यता आपका फॉर्म एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा जी हाँ तो ये थी दस अलग-अलग विभागों के सरकारी नौकरियों के वेकंसी की इंफोर्मेशन और अगर आपको यह इंफोर्मेशन अच्छी लगी तो इस पोस्ट को आप ज्यादा से ज्यादा लाइक करें कॉमेंट करें और शेयर करें इसके साथ ही आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और साथ ही दिये गए नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दें ताकि सरकारी नौकरी से समबंदित सारी खबरों से आप रह सकें अपडेट करें आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें